आज के इस वीडियो में आपको एक नई जोब और वेकंसी के अपडेट देने वाला हूँ जो कि आड़िया है HPCR Recruitment 22 की तरब से हिंदुस्तान, Petroleum Corporation Limited के तरब से वेकंसी अनॉंस की गई है जिसमें की Diploma, Degree वाले अपलाई कर सकते हैं, CELD जो है आपको 40,000 से लेकर के 50,000 पर मौन्थ आपको मिलने वाली है All India से आप कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसको अपलाई कर सकते हैं, Fraser इसमें Allowed है तो आप लोग को Complete Information, Complete Details इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि यह वेकंसी कैसे अपलाई करना है, कब तक अपलाई होगा तो Complete Information के लिए आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर से देखिए आप लोग के लिए नई नई वेकंसी बताने के लिए जो डिपलोमा और वीटेक्स से रिलेटेड होती है चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके, बैल आकन प्रेस करके, या ओल से लिए जबर से करके रखिए इसमें डीटेल में सब कुछ दिया गया है, तो मैं बारी बारी से करके आप लोग को अच्छे से बता देता हूं, जिससे के आपको कोई भी कनफीचन नहीं रहेगा इसमें यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, लिखा हुआ है इसमें जो पोस्ट है, इसमें दिया गया है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो पोस्ट की बात मैंने आप लोग बताया, यह पोस्ट है, आप लोग देख सकते हैं फिक्ष्टर प्रोजेक्ट असूसियेट यह पोस्ट का नाम है, उसके बाद इसमें जो एजुकेस्टनल क्वालिफिकेशन है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें आपका अगर आप MSC या BSC की हैं, डिगरी ग्रेजवेट हैं, यह सारे ब्रांज से तो आप लोग एप्लाइ कर सकते हैं उसके बाद अगर आप लोग डिपलोमा या पोस्ट ग्रेजवेट डिपलोमा की हैं, यह सारे ब्रांज से तो आप लोग इसमें एप्लाइ कर सकते हैं जिसमें की है, Chemical Engineering, Chemical Technology, Petroleum Refining, Mechanical Engineering, Automobile Engineering यह सारे ब्रांज से अगर आप लोग कीह हैं तो आप लोग इसमें कर सकते हैं, इसमें Experience कुछ भी required नहीं लिखा है, अगर आपके पास है तो भी आप लोग इसमें apply कर सकते हैं नोट में करके लिखा गया है कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि are at the time of application, the candidate should have proof of award of application, degree या डिपलोमा certificate and mark sheet तो इसमें final year वाले eligible नहीं है, जो भी candidate pass out हो चुके हैं, जिनसके पास mark sheet है, diploma या degree का, वही इसमें apply कर सकते हैं आपका जो degree या diploma का certificate है, आप लोग देख सकता है, जो AICT या UDC, Recognitive University या Dimmed University से होना चाहिए, यह इसमें mention करके लिखा हुआ है इसके लिए जो age limit है, अब आपका maximum 28 years होना चाहिए, और minimum आपका 18 years होना चाहिए, और यह age calculation का date 11 October 2021 के अनुसार से इसमें रखा जाएगा अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, stipend की तो आपको यहाँ से, stipend के तोर पे 40,000 से लेकर के 50,000 पर मन्थ आपको इसमें मिलने वाली है, तो यह बहुत ही अच्छी है, इसमें आप लोग आपको होता है, तो आप लोग जरूर से इसमें apply कीजिए, अब अगर आप की description में आपको apply online का link मिल जागा, जैसे उस पर click कीजिएगा, तो आप लोग जहां से apply होता है, वहाँ पर visit कर पाओगा, और यह PDF में भी link दिया गया है, तो आपको यहाँ पर click कर देना है, यह video की description में apply online का link मिलेगा, वहाँ पर जैसे click कीजिएगा, तो आप लोग इस website पर आजाओगे, यहाँ पर आप लोगों को, जहां से apply होता है, इसमें link सब कुछ यहाँ से आपको देखने के लिए मिल जागा, कैसे आपको application form फिल करना है, वह आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जागा, यहाँ पर जैसे आईएगा apply online के link पे, तो उपर में ही, यहाँ प apply करना चाहते हैं, तो यहाँ पर apply वाले option पर click करके, आप लोग इसको apply कर सकते हैं, तो जैसे कि देख सकते हैं, यहाँ पर email id और password डालके sign in करने के लिए बोल रहा है, और नीचे में आपको यहाँ पर new registration जो भी candidate new register करेंगे, वह आपको यहाँ पर दिख जाएगा, यहाँ ह आप लोग इसको असानी से apply कर सकते हैं, तो जो भी candidate इसमें apply करना चाहते हैं, यहाँ पर sign up for new registration पर click करके, पहले registration कर लीजिए, उसके बाद यहाँ से login करके, आप लोग इस form को complete कर सकते हैं, तो I hope आप इसको समझे होंगे, इसी तरीके से आप लोग इसको apply कर सकते हैं, मैंन के मन में अगर फिर भी कोई confusion dot query होता है, तो नीचे comment करके पूछ सकते हैं,